श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 2 फरवरी गुरुवार के दिन प्रदोष की तिथि है। माघ मास के शुक्ल पक्ष की प्रदोष है और आपको गुरुवार की प्रदोष के दिन बहुत ही आसान सा उपाय करना है गुड़ से, मात्र एक टुकड़े गुड़ से या तो पीले चंदन से। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के अनंत भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, ये उपाय बहुत ही खास है क्योंकि ये उपाय आपके जीवन के दुर्भाग्य को दूर करेगा। यदि आपका जीवन बहुत ही दुर्भाग्यशाली बीत रहा है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या चल रहा है, घर में क्लेश हो रहा है, धन की आवक नहीं हो रही है, आर्थिक समस्या हो रही है, विवाह समय पर नहीं हो पा रहा है, व्यापार ढंग से नहीं चल पा रहा है, तो ऐसी कई समस्या जो हैं इस उपाय से दूर हो जाएगी। बहुत आसान सा उपाय है, बिल्कुल भक्ति भाव से इस उपाय को करना। आज के इस वीडियो में हम आपको दो उपाय बताएंगे। देखो, ये दोनों गुरुवार की प्रदोष के दिन ही किए जाते हैं, तो विशेषकर आप इस बात का ध्यान रखना। सबसे पहला उपाय है माता अशोक सुंदरी वाला उपाय, जो कि आपके जीवन के दुर्भाग्य को दूर करता है और आपकी किस्मत को चमकाता है। और दूसरा जो उपाय है Rog Mukti के लिए और karj Mukti के लिए है। देखिए, दोनों में से जो उपाय आपको लगे आप कर सकते हैं। देखिए, पहला जो उपाय है आपको प्रदोष काल के समय करना है। देखिए, प्रदोष काल का जो समय रहेगा वो 5:49 से रात्रि में 8:27 तक रहेगा। तो इस समय करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। देखिए, करना क्या है, आप जाएंगे भगवान शिव के मंदिर में, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना, उसके अंदर पीला चंदन डालना। यदि पीला चंदन नहीं है तो आप एक टुकड़ा गुड़ का डालना, ठीक है। पीला चंदन या तो एक टुकड़ा गुड़ का, जो भी आपके पास हो वो ले करके आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। अब आप क्या करेंगे, भगवान शिव के सामने खड़े हो जाएंगे, जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है वो आपको बोलनी है। अब ये जो तांबे के पात्र के अंदर जल है, गुड़ मिश्रित जल हो गया या पीला चंदन मिश्रित जल हो गया, पीला चंदन होगा तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप गुड़ डालना, ठीक है। माता अशोक सुंदरी वाला जो स्थान है, देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस स्थान पर थोड़ा सा जल आपको अर्पित करना है, ठीक है। और उसके बाद ये जल की धारा चलते चलते आपको भगवान शिव के ऊपर अर्पित कर देना है, यानी कि शिवलिंग तक ले जाना है। देखिए, ये जो जल है पूरा शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना है, वापस से आपको ले आना है अशोक सुंदरी वाले स्थान पर, यानी कि माता अशोक सुंदरी से शुरू करेंगे जल अर्पित करना और फिर शिवलिंग पर ले जाएंगे, फिर वापस से माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर लेकर के छोड़ देंगे, पूरा जल अर्पित कर देंगे। शुरू भी अशोक सुंदरी वाले स्थान से होगा और खत्म भी अशोक सुंदरी वाले स्थान से होगा। बस इतना सा उपाय करना और आपके जीवन में जो भी समस्या है उसे दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है माता अशोक सुंदरी से, भगवान शिव से। बस इतना सा उपाय गुरुवार के प्रदोष पर कर लेना। दूसरा उपाय बहुत खास है, लेकिन दूसरा उपाय आपको करना है सूर्यास्त के पहले। सूर्यास्त के पहले पहले आप कभी भी कर सकते हैं। क्या करना है आपको, एक स्टील का पात्र लेना, उसके अंदर जल मिलाना और उसके अंदर 2 चम्मच कच्चा दूध मिलाना। यदि आपके घर में किसी भी प्रकार का रोग है, किसी भी व्यक्ति को रोग है, तो उसे दूर करने के लिए तो उसे दूर करने के लिए, साथ ही साथ karj Mukti है तो उसे दूर करने के लिए आपको गुरुवार के प्रदोष के दिन ये जो जल है आपको अर्पित करना है शमी के वृक्ष में, शमी के पेड़ में अर्पित कर देना। जो भी जैसे यदि Rog Mukti के लिए कर रहे हैं तो कुंदकेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आप अर्पित कर सकते हैं। यदि आपके यहाँ पर कर्जा बहुत ज़्यादा है, कर्जा चुक नहीं रहा है, कर्ज की बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है, तो आप क्या करना, जब आप कच्चा दूध वाला जल अर्पित करेंगे शमी के वृक्ष में, तब आपको अवधूतेश्वर महादेव का स्मरण करना है। बस नाम का ध्यान रखना। अगर Rog Mukti के लिए कर रहे हैं तो कुंदकेश्वर, यदि आप karj Mukti के लिए कर रहे हैं तो अवधूतेश्वर महादेव। ये उपाय सूर्यास्त के पहले करना। आगे आपको बात समझ में, बस इतना सा उपाय इस गुरुवार के प्रदोष पर कर लेना, करके देखिए फायदा जरूर होगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव।